बुरी तरह से अपमानित करके उनसे राजप्रोहित की पदवी छीन ली गई थी और प्रजा और राजसभा में उपस्तित राजमहल के लोगों के सामने उन्हें राज से बहिश्कृत कर दिया गया था। ऐसे बहुत से लोग थे जो राजप्रोहित को किसी भी अपरात का दोशी नहीं मानते थे और ऐसे बहुत से लोग थे जो उन पर अंधविश्वास किया करते थे। कुछ लोग उन्हें किसी भी तरह से क्रोधित नहीं करना चाहते थे। वे लोग उन से बहुत ज्यादा डरते थे। दरसल सच्चाई तो ये थी कि विरान गड़ के राजपरिवार के लोग प्रजा के सामने अपने आपको जितने सब्वे, शालीन, संसकारी और मर्यादित बताने की कोशिश किया करते थे। असलियत में वैसा कुछ भी नहीं था। राजपरिवार में बहुत से मनमुटाव, विरोध और अंदुरूनी जगड़े हमेशा से ही बने हुए थे। महराज जो कि अपने आपको न्याय मूर्ति और प्रजापालक बताया करते थे। दरसल वे एक भूखे बेड़ी थे जो हमेशा सुन्दर, किशोरी और कोमल कर न के लिए था। उन्हें हर एक चीज़ पर पूरण अधिकार था। वो इनसानों को भी अपनी संपत्ति के समान ही मानते थे। राजपरोहित के बहन के साथ किये गए कुकृत्य को राजपरोहित ने अपने दिल में छुपा रखा था। उन्होंने अपनी असलियत कभी भी कि पर जाहिर नहीं उने दी थी। वो इस बात को अच्छी तरह से जानते थे कि एक ही पल में इतने बड़े सामराज्जी को तबाह नहीं किया जा सकता था। उन्होंने अपने आने वाले पूरे जीवन को राजपरिवार की बरवादी के हिन नाम कर दिया था। वो एक बार न लिखने में जितनी सुंदर थी उसका मन उतना ही प्यारा था। उसने कभी किसी का बुरा नहीं किया था लेकिन महराज ने उसके साथ जितना बुरा किया था उसके लिए महराज को सिर्फ मिर्ति डंड दिया जाना नाय संगत नहीं होता। उन्होंने राजपरोहित से उनकी लिख देने वाले थे। वे जंगल जंगल पहार पहार नदियां नदियां गुफाओं हर जगह ऐसे लोगों को तलाश करने लगे जो उन्हें ऐसी अदबुद शक्तियां दे पाएं जिससे वे उस अत्याचारी राजा के सामराज्जी को पूरी तरह से मिट्टी में मिला राजपरिवार के सताय हुए लोगों को उन्होंने धीरे धीरे सांतवाना देकर उनकी छोटी मोटी सहायता करके या उनकी चापलुसी करके अपने साथ मिलाना शुरू कर दिया था। अब जब क्यों इस बात को बहुत अच्छी तरह से जानते थे चाहे बात बुद्धी की हो या राजनीती की एकलव्य का किसी भी तरह से कोई मुकाबला नहीं कर सकता था। एकलव्य भी राजपरिवार का सताय हुआ था और यही राजपरोहित के लिए सबसे महत पूर्ण था। वो एकलव्य को अपना सबसे खास मोहरा बनाना चाहते थे और वो काफी हद तक इसमें कामयाब भी हो गे थे। एकलव्य जो कुछ भी करते आ रहा था उसमें कहीं न कहीं राजपरोहित की सहमती जरूर शामिल थी। वे दोनों मिलकर शड़यंत्र को आगे भी बढ़ाते आ रहे थे। लेकिन अब तक सिर्फ राजपरोहित ही दोशी करार दिये गे थे। राजपरोहित कभी ये नहीं चाहते थे कि विरान गड़ की तबाई बंदो। इसलिए उन्होंने सभी शड़यंत्रों का आरोप सिर्फ और सिर्फ अपने उपर ले लिया था। वे राजमहल का ध्यान पूरी तरह से अपनी तरफ हीच कर उन्हें निश्शिंत करना चाहते वे जब-जब राजपरिवार को हस्ता खिल-खिलाता हुआ और संपन्ता से भरा देखते तो उनके सीने पर सांप लुटने लगते। वही तकलीफ वो पूरे राजपरिवार को देना चाहते थे। उनकी बहन उनका सम्मान थी और युवरानी रूप मती राजपरिवार का सम्मान। वो चाहते थे कि सारी प्रजा को ये बात पता चल जा कि विरानगण की युवरानी एक लोहार के साथ रंग्रलिया मनाती अपनी शक्तियों को बढ़ाने के लिए उन्होंने तंत्र मंत्र काले जादू वशी करण। अगहोरी विद्या और नाजाने किन-किन विद्याओं को सीखना शुरू किया था। उनके लिए ये सब कुछ करना इतना आसान नहीं था। कई बार उनकी जान जाते जाते बची थी। अगहोरी विए साथ साथ वे शम्शान में पूजा करते थे। तो कई बार अत्रिप्त आत्मा और पिस्षाचों से उनका सामना हुआ। एक बार तो उन पर एक औरत की अत्रिप्त आत्मा का कब्जा हो गया था। उनकी किसमत की वे अगोडियों के साथ थे। इससे पहले कि वे अपने आप को खत्म कर लेते उनके गुरूँ ने उनके गुरूँ ने उनके बचा लिया था। अगर बात इससे पहले की की जाए तो हमें समझ आता है कि उन्हें विरान गड़ का राजपरोहित यूही नहीं बना दिया गया था। उन्हें न जिस तरह की सिद्यां हासिल की थी। उसके बाद विरान गड़ के महराज की अविष्टा थी कि वो वर्षों से खाली पड़े राजपरोहित के पद पर उन्हें बिठाए। दरसल हुआ ये था कि जब कुमर देवराज 15 साल के थे तब उन्हें अचान ही वो डर कर रोने लगते, पागलों की तरह हरकते करने लगते। उनकी कमजोरी हद से जाधा बढ़ती जा रही थी और उनका दिमागी संतुलन पूरी तरह बिगड़ गया था। जब महराज ने हर तरह के उपाय करवा कर देख लिए और वेहताश हो गये तो उन्हें उनके पुरानी बिमारियों को छुते ही गाइब कर दिया था। जब महराज को लोगों की बतायुए बातों पर थोड़ा यकीन हो किए, तो उन्हों ने उस बाबा को राजमहल में उपस्तित होने का आदेश दिया। महराज के बार बार संदेश भीजने पर भी उस बाबा ने राज महल में आनी से मना कर दिया। इससे महराज को बहुत ज़्यादा क्रोध आने लगा लेकिन वो एक सन्यासी का कर भी क्या सकते थे। फिर महराणी और कुछ मंत्रियों ने महराज को समझाय की इस तरह से सन्यासी बाबा इतनी आसानी से राज महल में नहीं चले आते हैं। महराज को स्वैम उस बाबा से मिलने जाना चाहिए। फिर कुछ पल के लिए अपना एहंकार छोड़ कर विरान गड़ के महराज स्वैम अपने पुत्र को रत में बिठा कर उस बाबा के पास चले गे। जैसे ही महराज ने उनसे विनिती की, कुछ ही पलों में उन्होंने युवराज पर जैसा जादूसा कर दिया। वे पहले की तरह हसने खेलने लगे। उस बाबा ने अपने पास कावी मंतरित जल, कुमर पेर में महराज के देखते ही देखते, कुवर देवराज ने उस बाबा के दिये हुए सारे फल खा लिये। पिछले कुछ समय से जो युवराज अपने खुद के साए से भी डरी जा रहे थे, वहीं बाबा के सामने आते ही वे बड़े ही प्रसनल लगने लगे। उस दिन मह राज का आदेश मान कर राजपरोहित विरान गड़ छोड़ कर चले तो गह थे, लेकिन वो और जादा लंबे वक्त तक खुद को विरान गड़ से दूर नहीं रख पाएं। उन्होंने कुछ ही सालों में अपने आपको और भी जादा सक्षम बनाना शुरू कर दिया। आले चादू की मदद से अने को भटकती हुई अत्रेपता आत्माओं को इकटा करना शुरू किया। वहाँ पहले से भी कैसी कई भटकती हुई आत्माई थी जो राजमहल से प्रतिशोड लेना चाहती थी। राजपरिवार के विरुद शड़ियंत रचने के लिए राजप परिवार के बाकी लोगों को भी यही लगने लगा था कि अब राजमहल के विरुद शड़ियंतर करने की कोई भी हिम्मत नहीं करेगा। अब लगबग सब कुछ ठीक चलने लगा था। रूपमती अब अपने पती देवराज के साथ अपने संबंध सुधारने लगी थी। एक लव्य जो कि राजपरिवार से सिर्फ और सिर्फ प्रतिशोध लेना चाहता था अब उसके दिमाग पर रूपमती का रूप भावी होने लगा था। उसने राजपरोहित से मिलकर तंत्र विद्या की मदद से रूपमती का फाइदा उठाना शुरू कर दिया। दासी पर फिर से वश में करने के लिए राजपरोहित और एकलब्य ने बहुत ही शक्तिशाली डाइन और पिशाच का आवान किया। और उनकी मदद से एकलब्य रूपमती को एक बार फिर से अपने प्रेम जाल में फसाने लगा था। एकलब्य का ऐसा मानना था कि वो जो कुछ क कर रहा था, वो सिर्फ अपने प्रेम से विवश होकर कर रहा था, लेकिन सच्चाई क्या थी, ये तो कोई नहीं जानता था। बदला लेने की होड में ही वो अनजान रूपमती के प्यार में पड़ गया था, लेकिन चाहे जो भी हो, उसे अपना उदेश्य पूरा करना था और वो था विरान गड़ समराजी की तबाही। है वी जंगल है, तब भी उस भूतों की सेना के सामने इनसानी सेना कुछ मिनटी टिक पाती। अब तक रूपमती और एकलब्वे के बीच में काफी दिनों से कोई मुलाकात नहीं हो पाई थी, ना चाहते हुए भी रूपमती की उससे मिलने की इच्छा होने लगी थी। उ राजपरोहित ने एकलब्वे के साथ मिलकर देवराज को मारने का जो दिन तै किया था, उस दिन वैसा कुछ भी नहीं हो पाया था। उनकी एक और साज़िश नाकाम्याब हो गई थी। राजपरिवार से कोई भी उस आग वाले हाथसे में नहीं मारे गे थे। राजपरोहित को देश निकाला दिये जाने के बात से ही महराज के पास प्रजा के लोग तरह-तरह की शिकायते लेकर आने लगे थे। कुछ लोग ये कहने लगे कि उनके पालतु जानवर एक-एक करके तडप-तडप के मर रहे हैं। कुछ लोग कहने लगे कि उनकी फसलों में न जाने क्यों पर बहुत से कीड़े लगने लगे हैं। वीरान गड़ के इतिहास में इससे पहला ऐसा कभी भी नहीं हुआ था। अगर अतिवरिष्टी, सूखा, उला वरिष्टी, तुफान या और कोई प्राकर्तिक आपता आभी जाय करती तो भी राजप्रोहित काफी हद तक उससे लोगों को बचा लिया करते थे। ऐसे ही नहीं था कि यह परिशानिया सिर्फ प्रजा को हो रही थी। राजमहल के लोग भी एकिक करके परिशानियों से गिरते जा रहे थे। अब तक वहाँ पर कोई भी औलोकिक शक्तियां किसी को दिखाई नहीं दी थी। लेकिन पिछले कई दिनों से लोगों को रात में तरह तरह की आवाजे सुनाई देने लगी थे। ऐसा नहीं था कि विरानगळ में सिर्फ राजपरोही थी एक जानकार आदमी थे। लेकिन उनके जैसा जानकार भी कोई दूसरा नहीं था। ये भी उतनी बड़ी देवराज अचानक से कुछ अजीब अजीब हरकते करने लगे थे। इसे लेकर महराज के मन में काफी चिंता घर करने लगी थी। जहां विरानगळ की सेना में अनुशासन, सामंजस और समनव्वी की कोई कमी नहीं थी। उसी विरानगळ की सेना में इन दिनों इरश्य, द महराज को हर तरह के परिवर्तन करने के लिए उकसाया था। उन्होंने कहा था कि राज्य की सम्रिद्धी को बचाने के लिए महराज को कई तरह के उपाई करने होंगे और महराज उनकी बातों को आँख मुंद कर मानते रहे थे। जिस दिन से महराज ने राजपरोहित को द अब जब इतनी सारी अन्होनी घटना एक के बाद एक होने लगी तो लोग इसे राजपरोहित के तिरसकार और भाईशकार से जोड़ कर देखने लगे। के लिए अब बहुत मुश्किल भराओने वाला था। दूसरी तरफ रूपमती ने जब उस रात अपने आपको अपनी पती को सौपा था। उन्हें तब से सब कुछ होती भी कुछ अधूरा पल लग रहा था। उन्होंने देखा था कि किस तरह से उनके पती जो उनसे बहुत ज़्यादा प्रेम करने का दावा किया करते थे। वे सिर्फ उसके साथ संभूक करने के ही भूक लग रहे थे। एक बार जब उन्हें वो सुक मिल गया तो उसके बाद से उनका वैवार रूपमती को लेकर थोड़ा बदलने लगा था। तो रूपमती के वैवार में आगे कैसा वरला बाने वाला था। राच पुरोहित और एकलब वे आगे क्या करने वाले थे। क्या युवराच देवराच की जान खतरे में थी। क्या नए पुरोहित विरान गड़ की रक्षा कर पाएंगे। जानने के लिए सुनते रहे।